से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सर्वर में खराबी के चलते कई फ्लाइट्स लेट हैं शिवराज सिंग चोहान की फ्लाइट भी लेट हो गई लखनव से दिल्ली जा रहे थे केंद्र कृष्णी मंत्री शिवराज सिंग चौहान करीब एक घंटे फ्लाइट देवी से निकली कई फ्लाइट के समय बदलाव किया गया है सरवर में दिक्कत के चलते मैनुवली चेक इन सिस्टम लागू किया गया है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं केंद्र कृष्णी मंत्री शिवराज सिंग चौहान लकनाओ से दिल्ली जा रहे थे करीब एक घंटे की देरी से फ्लाइट निकली है कई फ्लाइट के रूट में बदलाव किया गया है खनवा में बहरम के ताजियों के जुलूस के दौरान फिलस्तिन के जंडे लहरानी को लेकर मामला गर्मा चुका है राश्ट भक्त वीर युवा मंच ने जंडे फेहरानी के खिलाफ प्रधर्शन किया राश्ट भक्त वीर युवा मंच ने सलख पर तरंगा लहराया साथी इसराइल का जंडा लेकर समर्थन दर्शाया इस दोरान फिलिस्तिन को आतंकी संगठन हमास का समर्थक बताया साथी जंडा लहराने वालों और उनके नेत्रत्व करताओं पर कठोर कारवाई की मांग की इस दोरान जंडे लहरा रहे थे और अब ये मामला सामपनी आया है वीडियो सामपनी आया है जानकारी लेंगे सायोगी अमेट जस्वाल अमरसा जुड़ गए हैं अमेट ये फिलिस्तिन का जंडा लहरा थे वह नजर आये और उन्होंने हाथों में तिरंगा लहराया और साथ में इसराइल का जंडा भी लिया और इसराइल का समर्थन भी दर्शाया उदर पुलिस लगातार इस मामले में कारवाई की बात कह रही है और उनका अनुसंदान इस पूरे मामले पर चल रहा है बहुत बहुत लिए अमें जानकारी को साजह करने के लिए बात करेंगे जवलपुर की गोदाम में ब्लास्ट बना है रहस्या अभी तक रहस्या बना हुआ है ब्लास्ट का मामला मौके पर नहीं मिले हैं बारूत के कनपुलिस यह बता रहे हैं फॉरंसिक बीडीडीएस की टीम जाच कर रही है गोदाम में लगे सिस्टीवी के डीवियार भी गायब हैं कंचनपुर इंडस्ट्रियल एरिया गोदाम में यह ब्लास्ट हुआ था कपिल जैन सलील जैन द्वारा संचालत किया जा रहा था यह गोदाम राइपुर की आर्यन इंडस्ट्री ने कबाल ख ग्वालियर में चात्रा के साथ गैंगरेप का एक मामला सामनी आया गैंगरेप के दो आरूपियों को गिरफतार किया गया मुखे आरूपी कृष्णा सोनी और सत्यम बाथम गिरफतार हुए हैं घटना के दौरान इस्तमाल कार भी बरामत की गई है घटना के दौरान अब भी ने अंदुसक्रम किया है और मेरा सभी से बच्चों से अपील भी है कि इस प्रकार के कोई परिजन को बताएं जिस्ते की कोई बाइरल नहीं करें आपका और प्रकंड में धारा जो है बारश में बैतूल में कंडम बसों की पोल खोल दी है एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें बारश के समय बस की छट से पानी गिरते हुए नज़र आया अब वीडियो साफनी आने के बाद आटी ओपर भी सवाल उतनी लगे हैं जब यातरी बस की स्थिती इतनी जादा खराब है तो फिर बस को फिटनस सर्टिफिकेट आखर कैसे मिला वाइरल वीडियो के जानकारी कलेक्टर तक पहुंची है जिसके बाद कलेक्टर ने जाच की बाद कही है कि यह तस्वीरें आपके सामने बैतूल की कि कि क्या हालत है बसों की ये बसे बयां कर रहे हैं और ये हर बार ऐसी तस्वीरे देखने को मिलती हैं कई बार ऐसी बसे हैं जो दोड़ती हैं सड़कों पर और बशाधित पर इनकी फिटनेस पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता और हाथ से भी आए दिन हम देखते हैं इन दौर का जिकर करेंगे खजराना मंदर में अशलील हरकत हुई है दुकानदार ने नव विवाहत का वीडियो बनाया नव विवाहता का शौचाले में खिड़की से अशलील वीडियो बनाया युफ्ती ने पुलस में शिकार्ट की है सेसी टीवी में भागते हुए दिखाई दिया भी कमिशनर से मुलाकात की थी, मुलाकात में जीतू पटवारी ने कारवाई की मांग की थी और कहा कि पुलस कमिशनर ने दो दन का समय मांगा है और दो दन में कोई कारवाई नहीं हुई तो हम आगे की रणनीती तै करेंगे को अन्मति दी गए थी समाना तर, पर ठानों में जहां बहुत सारे मंदिर हैं, मजार हैं अनेक दूफे कई धार्मिक अस्छाल हैं उस तरह के अस्छाल पूर्व से थानों में वहदूद हैं इन जगों पर आवजन होते हैं लेकिन इन जगों पर नीजी ब्यत्यों को समानता अनुमति नहीं दी जाती है तो थाना पहरी के अस्तर पर ये तूटी हुई थी और इसके लिए थाना पहरी का पस्पष्टिकरन लिया गया है और उनके भी करवाई की जाएगी कांग्रेस पार्टी ने आज जो कल की घटना है एक टी आई ने नीजी आयोजन करवा दिया थाने के अंदर हमने कमिशनर साब को कहा है कि या तो पूरे भुपाल में नीजी आयोजन के हमें अनुमति दें हम भी पूरे थानों में एक साथ अपना अपनी धार्मिक परंपराओ के साथ अपना आयोजन करना चाहते हैं या फिर सर्विस बुक का पालन करें सर्विस बुक एक अधिकारी को शपत लेकर पालन करने की अनुमति देती है अगर सर्विस बुक का पालन करना है तो अधिकारी एक खिलाप करवाई करो सस्पेंड करो या फिर आपको आयोजन करन करने की अनुमति सही दिखती है तो फिर हमें भी कांग्रेस पार्टी को भी सारे थानों में एक साथ भुपाल के आयोजन करने की अनुमति तुंदर कांड कर जबलपुर में कल